कश्मीरी नौजवानों को गोलियों से छलनी किया गया है।
जम्मू कश्मीर में सेना को बड़ी सफलता, मोस्ट वांटेड आतंकी बासित अहमद ढेर कर दिया गया है।
आंसुओं के दरिया बहते जा रहे हैं, वहां दूसरों के मीनार खड़े होते जा रहे हैं।
एनआईए ने आतंकी बासित पर घोषित किया था 10 लाख का इनाम। कई हमलों और हत्याओं का मास्टरमाइंड था बासित डार।
भारतीय फोर्सेस ने एक और कश्मीरी नौजवान को मुहासरे और नाम निहाद सर्च ऑपरेशन सर्च ऑपरेशन की आड़ में शहीद कर दिया।
सुरक्षा बलों ने lashkr तैयबा का top commander Basit Ahmad Dar समेत तीन आतंकवादियों को मार गिराया है।
कॉन्टिन्यूसली नरेंद्र मोदी, डॉक्टर जयशंकर, राजनाथ सिंह ये एक ही चीज कह रहे हैं।
तो वहां पर तो उन्होंने अपने कश्मीर में जो है वो इतना पैसा लगा दिया जितना पैसा आप सोच नहीं सकते, आपकी सोच से बाहर है।
और जिस अंदाज से वो सारी कहानी दुनिया को सुना रहे हैं, नए इंडिया की कहानी, वो कह रहे हैं कि ये वो इंडिया नहीं है जो पहले हुआ करता था, ये नया इंडिया है।
क्योंकि इंडिया दुनिया के लिए एक मंडी है और दुनिया के मुंसिफ भी हर रिश्ता तिजारत के तराजू में रखकर और तोल कर देखने के आदी हो चुके।
बड़ी एक इम्पोर्टेंट रिपोर्ट है सिपरी, मेरे ख्याल में मोस्टली लोग जानते हैं इसको। हर साल इनकी एक रिपोर्ट आती है मुख्तलिफ कंट्रीज के हवाले से कि इनका डिफेंस का बजट कितना है।
दुनिया को एक नेशनलिस्ट इंडिया को अंडरस्टैंड करना है। ये जो आज़ाद कश्मीर की बात करते हैं, ये बेसिकली वो यही कहते हैं कि ले लेना है, ले लेंगे, हमारा है, ये नेशनलिस्ट इंडिया है।
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। Hindustan special में आपका स्वागत है दोस्तों। जम्मू कश्मीर के कुलगांव में मंगलवार को मुठभेड़ के दौरान सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को मार गिराया। मारा गया पहला आतंकी lashkr का top commander बासित डार है। बासित पर 10 लाख रुपए का इनाम था। वह कश्मीर में कई लोगों की हत्याओं में शामिल था। मारे गए दूसरे आतंकी का नाम फहीम अहमद है। वह ओवरग्राउंड वर्कर था जो आतंकियों की मदद करता था। एनकाउंटर के दौरान सुरक्षा बलों ने उस घर में ब्लास्ट किया जहां ये आतंकी छिपे हुए थे। इससे घर में आग लग गई। मारे गए दोनों आतंकियों के शव बरामद कर लिए गए हैं। अधिकारियों का कहना है कि उन्हें रेडवानी पाइन इलाके में आतंकियों के छिपे होने की सूचना मिली थी। इसके बाद सोमवार देर रात तलाशी अभियान शुरू किया गया जो मुठभेड़ में बदल गया। जम्मू कश्मीर के पुंछ में 4 मई को एयरफोर्स जवानों पर हमला हुआ था। यह हमला पुंछ के इलाके में हुआ। आतंकियों ने सुरक्षा बलों के दो वाहनों पर भारी फायरिंग की। अब पुंछ में हुए इस आतंकी हमले के बाद सुरक्षा बलों ने lashkr का top commander मार गिराया है।
वो एक ही चीज कह रहे हैं कि दुनिया को एक नेशनलिस्ट इंडिया को अंडरस्टैंड करना है। ये जो आज़ाद कश्मीर की बात करते हैं, ये बेसिकली वो यही कहते हैं कि ले लेना है, ले लेंगे, हमारा है, ये नेशनलिस्ट इंडिया है। सो इंडियंस जो हैं वो अब भारत, ये this is because of Doctor Jaishankar that Indians have started paying more attention to the foreign policy.
सो ये चीज़ ज़हन में रखें कि ये जो एक सोच है, ठीक है जी, कि हमने एक नेशनलिस्ट फॉरेन पॉलिसी जो है उसको लेके आना है और उसको आगे करना है। सो वो ये वो वो एक जिसे कहेंगे ना एक एक, एक सख्त वर्जन लेके आ रहे हैं और दुनिया ने ये बात समझ ली है कि हाँ जी हम इनके साथ काम करेंगे अब। और वो जो आज की दुनिया के अंदर चेंज, अब देखिए ना, India is going to be a civilizational state. ये डॉक्टर जयशंकर जो है वो जिसे कहते हैं ना, ये वो वो एक्सप्लेन कर रहे हैं। फिर वो कह रहे हैं कि इंडियन फॉरेन पॉलिसी के अंदर जो हमारा कल्चर है और हमारी जो वैल्यूज़ हैं और जो हमारा रिलीजन है, उसमें हमें डिफेंसिव कर दिया गया है, हमें ऑफेंसिव होना है। ठीक है जी, जिसे वो कहते हैं ना कि फ्रेंड ऑफ द वर्ल्ड, वो क्या बनते हैं, फ्रेंड ऑफ द वर्ल्ड बनना चाहते हैं और वो फ्रेंड ऑफ द वर्ल्ड बन गए चुके हुए हैं। मतलब अगर आप उनको देखें जिस तरह वो विश्व गुरु नरेंद्र मोदी साहब को विश्व गुरु बनाते हैं, ठीक है जी, इंडिया की जो इकोनॉमी है या टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस जो है, वो कह रहे हैं कि ये दुनिया के प्रॉब्लम सॉल्व करेगी। ये है वो कॉन्फिडेंस जिसके तहत वो खेल रहे हैं। इसीलिए वो जब कश्मीर की बात करते हैं, जो दिल करें कहते हैं, पाकिस्तान बोलते ही नहीं है, पाकिस्तान के मुंह में, पाकिस्तानियों के मुंह में जुबान ही नहीं है, वो खामोश रहते हैं। एक नेशनलिस्ट आउटलुक दे दी है कि भाई हम सेकुलर हैं पर हमें हमसे हिंदू मज़हब ना छीना जाए। मतलब ये जो क्वेश्चन है ना कि हिंदू, वो कहते हैं हमसे हिंदू मज़हब छीना गया है या हिंदू डिफेंसिव हो गया है, this is what they explain. So एक वो कहते हैं हम एक मजबूत इंडिया है, हमारी एक नेशनलिस्ट आउटलुक होगी, नेशनलिस्ट डिप्लोमेसी होगी और दुनिया को इसके लिए तैयार होना चाहिए। और अपने इंडियंस को कह रहे हैं कि हम अब पंचिंग बैग नहीं होंगे, जिसका दिल किया हमसे यहाँ से थप्पड़ मार के चला जाए, यहाँ से हमें मुक्का मार के चला जाए, वी विल नॉट. आप देखें ना जैसे इंडिया को भारत कहना शुरू कर दिया। So start learning us in a new way. वो कहते हैं हमारा जो कल्चर है, जो हमारी वैल्यूज हैं, अब दुनिया को उसको अडॉप्ट करने की ज़रूरत है। और ये इसी चीज़ में वो दुनिया को वो कह रहे हैं कि हमें अब कॉन्फिडेंस की ज़रूरत है। सो, अपने आप को भारत को एज ए सिविलाइजेशनल स्टेट या विश्व मित्रा या विश्व गुरु मोदी साहब को जो कह रहे हैं, बेसिकली वो अब उन्होंने अपनी जो जो ग्लोबल जो फॉरेन पॉलिसी की नॉर्म्स हैं, वैल्यूज़ हैं, उसको इंडियन कल्चर के अंदर रैप अप करके दुनिया को देना शुरू कर दिया।
सो, ये चीज़ें जो हैं इसकी या तो पाकिस्तान को समझ नहीं आ रही या पाकिस्तान कह रहा है कि they are too busy in creating India is creating its own history India is creating its own वो अपनी चीज़ें क्रिएट कर रहा है तो उनको करने दें हमें क्या ठीक है जी। और uh, हमें हमें कोई परवाह नहीं है इंडिया क्या कर रहा है। मैं आई थिंक ये ये पाकिस्तानी सोच रहे हैं। ये पाकिस्तानियों को नहीं सोचना चाहिए। पाकिस्तानियों को इस चीज़ की मैं जब पाकिस्तानियों से मुराद मैं स्टेट की बात कर रहा हूँ। स्टेट को थोड़ा सा पॉलिटिशियंस को थोड़ा सा अपने आप को असर्ट करने की ज़रूरत है। ठीक है जी। और पॉलिटिशियन जो है अगर वो इसी तरह देखते रहे और डिफेंसिव रहे ठीक है जी तो ये चीज़ें नहीं होंगी। अब वो कहते हैं कि हमें वेस्ट को हमारी ज़रूरत है, हमें वेस्ट की ज़रूरत नहीं है। हालांकि ये स्टेट लेवल पे है, सोसाइटी लेवल पे ऐसा नहीं है। सोसाइटी लेवल पे doctor Jaishankar and everyone knows के हमें वेस्ट की यानी कि अवाम को वेस्ट की ज़रूरत है, लेकिन हुकूमत कह रही है हमें वेस्ट की ज़रूरत नहीं है। ठीक है जी। और ये एक मैं समझता हूँ एक एक एक, एक एग्रेसिव पोस्चरिंग जो है, ठीक है जी, ये बड़ी तेज़ी से आ रही है।
तो वहां पर तो उन्होंने अपने कश्मीर में जो है वो इतना पैसा लगा दिया जितना पैसा आप सोच नहीं सकते, आपकी सोच से बाहर है। उतना उन्होंने बजट मोदी गवर्नमेंट ने, नरेंद्र मोदी साहब ने उतना बजट कश्मीर के लिए अनाउंस कर दिया है। अब कैसा मुकाबला करेंगे आप? आपको मुकाब, मुकाबला देखें, अगर आप इस सारी गुफ्तगू का क्रक्स जानना चाहते हैं, मतलब ये भी आपके जी बिलावल भुट्टो ने ये कहा है, वो इससे पहले भी आपने देखा होगा कि जो बातचीत चलती रही और बिलावल भुट्टो ने जो बिलावल साहब ने कहा था नरेंद्र मोदी साहब के लिए कुछ ऐसे अल्फाज, वो सब तो पीछे रह गया भाई। उन्होंने वो वही एक ही होती ना, सौ सुनार की एक लोहार की जो कहा करते हैं, वो एक ही डसमान, वो कहते हैं चलो जी ठीक है, ये देखो अब ये बात है तो चलो अब हम ये करके दिखाते।